Bismillahirrahmanirrahim. Respected teachers and dear students, Assalamu alaikum. I am Waqas Ahmed. Today we will discuss about mathematics grade 1. This is our unit number 5 about time and our lesson number 4. In this lesson, we will discuss the SLO read and tell time from analog clock. Analog clock से किस तरह टाइम को रीड किया जाता है उसको हम लोग चेक करेंगे। अब आ जाए Lesson Plan की तरफ। टीचर्स जो हैं Lesson Plan डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से डाउनलोड कर सकती हैं। वार्म अप Activity की तरफ आए। करना क्या है, हर स्टूडेंट्स अगेन एंड अगेन बारी बारी टीचर जो है स्टूडेंट्स को कॉल करेंगे। करना क्या है, उसके बाद ये जो वॉल क्लॉक है पेपर का मैंने बनाया हुआ है, इस तरह आपने टीचर्स ने पेपर का वॉल क्लॉक बनाना है और वाइट बोर्ड के ऊपर या साइड पे दीवार पे इसको पेस्ट कर देना है और उसके साथ साथ आइसक्रीम स्टिक्स यूज करनी है for hands of the clock, जैसा कि ये यूज की हुई है। और फिर उसके साथ आपने क्या करना है, करना है कि हर स्टूडेंट्स बारी बारी आएगा, टीचर एक टाइम बताएंगी और उस टाइम के मुताबिक स्टूडेंट जो है इसकी हैंड्स को मूव करेगा। जैसा कि कैसे, जैसा कि मेरे पास ये एक वॉल क्लॉक है, this is an analog wall clock. तो इसमें मैं अगर कहता हूं कि या टीचर आपको कहती है कि आपने फाइव o'clock शो करना है इस क्लॉक के ऊपर, अगर मैंने फाइव o'clock शो करना है तो मैं क्या करूंगा, ये जो स्मॉलेस्ट नीडल है इसको फाइव o'clock के ऊपर लेके जाऊंगा। इसी तरह आपने क्या करना है, ये देखें ये मैंने फाइव o'clock के ऊपर इस स्मॉलेस्ट नीडल को ले गया। सो जो Minutes Hand है, जैसा कि यहां पर है, जो Minutes Hand है ग्रीन कलर में, वो वो आपने मूव करनी है। अगर फाइव o'clock यहां पर शो कर रहा है तो Minutes Hand आपकी ट्वेल्व o'clock के ऊपर होनी चाहिए। तो इसी तरह हर स्टूडेंट ने अपने टीचर की इंस्ट्रक्शन को गौर से सुनना है और इंस्ट्रक्शन के मुताबिक जो टाइम टीचर बताएंगे उसके मुताबिक इन हैंड्स को मूव करना है। ये Activity क्लास में टीचर जो है हर स्टूडेंट के साथ परफॉर्म करेंगी और इसके साथ साथ स्टूडेंट्स ने आपने ये इन क्वेश्चंस के आंसर्स अपनी नोटबुक के ऊपर राइट करने हैं। Which number the hour hand is pointing to, which number the minutes hand is pointing to. Observe करें इन, इस क्लॉक को और बताएं कि आवर्स हैंड किस नंबर को पॉइंट कर रही है और Minutes Hand किस नंबर को पॉइंट कर रही है। अब आ जाएं नेक्स्ट, जो आज के मेन कॉन्सेप्ट्स हैं जिनको हमने फोकस करना है, उनमें clock, analog clock, time, hours and minutes. देखें Analog clock होता क्या है, ये जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था और इस क्लॉक को शो भी किया था यहां पर, ये एक Analog clock है।
ऐसा क्लॉक जिसमें हैंड्स यूज होते हैं इंस्टेड ऑफ डिजिट्स। और यहां पर देखें, ये जो लार्ज हैंड है ये मिनट्स हैंड है, जो स्मॉलेस्ट हैंड है ये आवर्स हैंड है। और मैंने एक चीज आपको पहले भी बताई है कि जब मिनट्स हैंड को शो करना है, हर जो नंबर है वो 5 के मल्टीपल के हिसाब से मूव करता है, और इसके जो जब एक पूरा राउंड कंप्लीट होता है तो इसका मतलब है 1 आवर कंप्लीट होता है और साथ ही 60 मिनट्स कंप्लीट हो जाते हैं। तो ये चीज आपने याद रखनी है। Clock measure time in hours and minutes, hours hand, short and thick hand on the clock, the slowest move, moving, and the minutes hand, long hand on the clock, it goes once around the clock every 60 minutes. So there are 60 minutes in 1 hour. So ये चीज आपने याद रखनी है। And then how to read analog clock, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि आपने इसको कैसे रीड करना है। अब आप देखें कि जो स्मॉल लार्ज हैंड है वो 30 के ऊपर है, 6 के ऊपर है, लार्ज हैंड जो है वो 6 के ऊपर है, और उसके साथ साथ जो स्मॉलेस्ट हैंड है वो बिटवीन 1 और 2 के है, क्योंकि जैसे ही लार्ज हैंड 1 राउंड कंप्लीट करेगी और वो जो स्मॉलेस्ट हैंड है उस वक्त एक नंबर आगे चली जाएगी। क्या वजह है इसकी? इसकी वजह ये है कि there are, eh, 60 minutes in 1 hour, ये चीज आपने याद रखनी है। और उसके साथ साथ there are 60 minutes in 1 hour. So अब आ जाएं यहां पर जो है स्मॉलेस्ट हैंड जो है वो बिटवीन 1 और 2 है और लार्ज हैंड जो है वो 6 के ऊपर है। जब आप 6 के ऊपर लार्ज हैंड है तो इसका मतलब है 6 मल्टीप्लाई बाय 5, तो इसका मतलब 30 मिनट्स हुए हैं। 30 मिनट्स का तो हमें पता चल गया। और आवर्स में क्या टाइम हुआ है? आवर्स में क्या हुआ है, क्योंकि 1 और 2 के बिटवीन है तो इसका मतलब है, और मूवमेंट किस साइड की तरफ है, क्लॉकवाइज है, तो इसका मतलब है कि 1 से 2 की तरफ जा रहा है, तो इसका मतलब 1 o'clock. तो 1 और 2 के बिटवीन होगा तो 1 आ जाएगा। सो 1 आवर 30 मिनट्स, इसको रीड कैसे करेंगे, 1 आवर 30 मिनट्स मींस के एक बजकर तीस मिनट, मिनट हुए हैं। ये चीज आपने याद रखनी है। सो, अब आ जाए नेक्स्ट।
नेक्स्ट एंड अदर एग्जाम्पल जो कि मैंने आपको बताई है कि वन आवर थर्टी मिनट्स, तो जैसा कि एक बजकर तीस मिनट हुए थे और मिनट्स हैंड जो है वो यहाँ पर है कि हर जो नंबर है वो फाइव का मल्टीपल है। मिनट्स हैंड अगर नाइन के ऊपर है तो नाइन को फाइव से मल्टीप्लाई कर दें तो उसका मतलब है उतना टाइम हुआ है। इसी तरह अब आ जाएं नेक्स्ट एक Worksheet है, हर स्टूडेंट ने ये Worksheet क्लास में कंप्लीट करनी है और उसके बाद अपने टीचर को सबमिट करवा देनी है। रैप अप की तरफ आए। आज के लेसन में हमने क्या देखा, हमने read and tell time from analog clock ये चीज सीखी। इसके साथ साथ आपने ये, इस क्वेश्चन का आंसर देना है अपने टीचर को कि इस वक्त इस क्लॉक के ऊपर क्या टाइम हुआ है। एंड देन होमवर्क में आप लोगों ने ये Worksheet कंप्लीट करनी है और उसके साथ साथ ये होम Activity जो कि आपकी बुक में है इसको आपने कंप्लीट करना है और फिर अपने टीचर को सबमिट करवा देना है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों के लिए Lesson Plan, एक्स्ट्रा Activities और PowerPoint Presentation अवेलेबल है। Thank you very much. तो स्टूडेंट्स आई होप कि आपके वो आज के लेसन की समझ आ गई है। इंशाल्लाह we'll see in the next lesson with new SLO। अल्लाह हाफ़िज़।